Hello everyone, welcome to all of you in exam Guru. दोस्तों आईबीपीएस RRB PO का प्रीलिम्स एग्जाम 5 और 6 अगस्त 2023 को कंडक्ट किया गया था और आज 23 अगस्त 2023 को इसके प्री का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। सो गाइज, इस वीडियो में मैं आपको अपना रिजल्ट स्टेटस बताने वाला हूं। इसके साथ ही बताऊंगा कि मेरे शिफ्ट एंड अटेम्प्ट क्या रहे थे, कैटेगरी कौन सी थी, किस स्टेट से मैंने अप्लाई किया था। सबसे पहले दोस्तों, जिन कैंडिडेट ने अभी तक अपना रिजल्ट चेक नहीं किया है तो रिजल्ट चेक करने का डायरेक्ट लिंक मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, या फिर आप गूगल क्रोम में आकर सर्च कर लेना exam guru job dot in. फिर यहाँ पर आओगे तो रिजल्ट के सेक्शन में आपको लिंक दिख जाएगा रिजल्ट को चेक करने का। इस पर आप सभी को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप नीचे आना तो RRB PO pre result 2023 का लिंक मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और यहाँ से आप सभी लोग अपने रिजल्ट चेक कर सकते हो। बात करते हैं दोस्तों हम अपने रिजल्ट की, तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा नेम है Saurabh Kumar, registration number, roll number and यहाँ पर पोस्ट है ऑफिसर स्केल वन। मैसेज में देख सकते हो congratulations you have been provisionally shortlisted for online main examination. जो ऑनलाइन मेन एग्जामिनेशन है वो 10 सितंबर 2023 को कंडक्ट करवाया जाएगा। बात करते हैं दोस्तों मेरे अटेम्प्ट कितने रहे थे, तो मेरा जो सबसे पहले शिफ्ट है वो था दोस्तों 6 अगस्त को मॉर्निंग का शिफ्ट, यानी कि फर्स्ट शिफ्ट में मैंने एग्जाम दिया था। और मैं अगर अपने अटेम्प्ट्स की बात करूं तो सबसे पहले मैंने रीजनिंग अटेम्प्ट लिया था, टोटल 31 क्वेश्चंस। इसमें दोस्तों मेरे एक अनसर्टेन नंबर वाले जो लीनियर वाले पजल्स थे वो छूट गया था और एक ब्लड रिलेशन छूट गया था। तो टोटल 31 क्वेश्चंस मैंने बनाए थे रीजनिंग में, जिसमें से मैंने एक सिलॉक के क्वेश्चन को गलत कर दिया था, बाकी के 30 क्वेश्चंस मेरे राइट थे। इसके अलावा क्वांट में मेरे अटेम्प्ट टोटल 24 रहे थे और क्वांट दोस्तों मैंने 100% एक्यूरेसी के साथ बनाया था, इसमें कोई भी क्वेश्चन गलत होने की संभावना नहीं थी। तो इस तरह से देखोगे तो मेरे टोटल अटेम्प्ट रहे 54, जिसमें से एक क्वेश्चन जो मुझे कंफर्म याद है कि मैंने रीजनिंग में गलत किया है उसे अगर आप माइनस कर देते हो तो मेरे मार्क्स 52.75 बन रहे थे रॉ स्कोर। अब स्कोर कार्ड आने के बाद ही पता चल पाएगा कि नॉर्मलाइजेशन में ज़्यादा फायदा मिला है या फिर बिहार का इस बार कट ऑफ ही लो रहा है। मैंने बिहार स्टेट से अप्लाई किया था ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से। तो आपने भी अगर अपना रिजल्ट चेक कर लिया है तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि आपका सिलेक्शन हुआ है मेंस एग्जाम के लिए या फिर नहीं हुआ है, आपने किस स्टेट से अप्लाई किया था, आपकी कैटेगरी क्या है और शिफ्ट के अकॉर्डिंग आपके अटेम्प्ट कितने रहे थे। मैंने लिंक दे दिया वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जल्दी से वहां पर आप सभी लोग क्लिक कीजिए और फिर अपना रिजल्ट चेक करके उसका स्टेटस बताइए।